गरुण पुराण के पाँचवे अध्याय में पाप कर्मों के अनुसाद योनियों का वर्ण ब्रह्म हत्या करने वाला छह रोगी, गाई की हत्या करने वाला मूर्फ और कुबड़ा, कन्या की हत्या करने वाला कोडी, इस्त्री की हत्या करने वाला तथा गर्व पात करने वाला भिलोकर रोगी होता है। मेहन ऊचंद के काण इस्त्री का प्रत्याग करदेने वाला बहुत काल तक चोकर बहन और भाईस में दुस्मनी करने वाला ज़ारों जन्मों तक ग迷्च्सक्षार उतर को अब शब्त कहने वाली इस्त्री या निरंतर जगड़े करने वाली इस्त्री जौक बनती अपने पती का त्याक करके दूसरे पुरुष का सेवन करने वाली इस्त्री चमकादड़ी या छिपकली या दो मुही वाली साप होती है। पुराण के अनुसार सेगड़ों कालों के बीच जाने पर भी बिना भूग के कर्म का फलनास नहीं होता।